हेलो नमस्कार, आपका स्वागत है gyanniti के यूट्यूब क्लासेस में। हम इसमें आपका SBI Clerk prelims से एक चैप्टर पढ़ चुके हैं जिसका कि हम Crash Course चला रहे हैं, जिसमें कि हमने quadratic equation पढ़ा है और ये हमारा सेकंड चैप्टर जो कि time and work से है। और इसके अलावा जो दो और चीज़ें हैं, जैसे सिंप्लीफिकेशन हो गया और आपका Number Series हो गया, वो आपको पिंकी मैम पढ़ा रही हैं और उसका जो डिस्क्रिप्शन मैं आपको, उसका जो लिंक है वो मैं आपके इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। तो चलिए आज क्लास स्टार्ट करते हैं। और हाँ, इसमें मैंने पहले पढ़ चुके हैं, इसमें हम आपको बता चुके हैं कि एफिशिएंसी और टाइम और वर्क इसके बीच में क्या-क्या रिलेशन होता है, ठीक है। तो उससे रिलेटेड हम बहुत सारा क्वेश्चन पिछले तीन पार्ट में, जिसमें हमने आपका क्लास लिया time and work का, उसमें बहुत सारा चीज़ हम पढ़ा चुके हैं। अब क्या है कि आगे हम कुछ नए नए कंसेप्ट पे क्वेश्चन लेंगे और क्वेश्चन के द्वारा ही हम आपको समझाएंगे कि हम किस तरह से वैसे क्वेश्चन को हम अटेम्प्ट लेंगे। और हाँ, जिस लेवल तक का भी हम बताएंगे आप समझ लो कि उससे मेंस भी कवर हो जाएगा, ठीक है। तो प्री तो एक्चुअली प्री तो कवर हो ही जाएगा और इतना सारा क्वेश्चन हम इसलिए बता रहे हैं आपको ताकि आप जो हैं उसको बहुत ही बेहतर तरीके से समझ सकें, क्योंकि अगर उस लेवल तक आप समझ लोगे तो उस जो आपको प्री में आएंगे वो आप बहुत ही आसानी से आप कर लोगे। तो चलिए आज का क्लास हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो पहला जो क्वेश्चन है आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ठीक है। ये क्या बोल रहा है, पहले हम क्वेश्चन पढ़ते हैं, then after इसका हम सॉल्यूशन देखेंगे। तो बोल रहा है आपको ए इज, एक मिनट, ठीक है, A is thrice as good as workman as B. तो कह रहा है कि आपका जो ए और बी है, जो दो आदमी हैं, उसमें से ए और बी, तो आपको बोल रहा है ए जो है थ्राइस गुड है एज बी, मतलब उसका जब भी हम किसी के बारे में गुड या बैड की बात करते हैं तो वो डायरेक्टली उसके एफिशिएंसी को डिनोट करता है, ओके। तो अगर हम एफिशिएंसी की बात करें तो क्या हो जाएगा, तो वो तीन गुना अच्छा है, मतलब किससे तीन गुना अच्छा है, ए बी से। तो बी को अगर मैं एक्स मानूँ तो ए कितना हो जाएगा, थ्री एक्स। यहाँ तक समझ में आ गया। फिर देखिए आगे क्या बोला है, आगे बोला है C alone takes forty eight days to paint a house. C जो है अकेला कितना दिन लेता है, अड़तालीस दिन। और फिर अगला लाइन बोला है और three A B and C working together take sixteen days to paint the house. अगर सी अकेला काम करता है तो अड़तालीस दिन लेता है, और ए बी सी अगर तीनों मिलके काम करते हैं तो कितना दिन लेते हैं, सोलह दिन, ठीक है। तब आपको लास्ट में पूछा है कि it will take how many days for B alone to paint the house. तो कह रहा है कि बी अकेला उसको कितने दिन लेगा, समझ में आया। तो आप यहाँ पे एक चीज़ तो दिया हुआ है ना कि सी अकेला कितना दिन लेता है और ए बी सी कितना दिन लेता है, तो इससे कहीं ना कहीं रिलेट होगा क्वेश्चन। तो अगर आप मैं यहाँ लिखूँ आपको सी और यहाँ एरो बना के यहाँ मैं लिखूँ A plus B plus C, तो आप जान रहे हैं सी अड़तालीस दिन लेता है अकेला काम करे, तो ए बी सी अकेले दोनों तीनों मिल के काम करे कितना दिन लेता है, सोलह। तो आप जानते हो यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसका एलसीएम लिखते हैं, अड़तालीस तो यहाँ एक हो गया, सोलह तिया अड़तालीस तो ये हो गया। और ये आपको किसको डिनोट करता है आप बताओ, एफिशिएंसी। किसको डिनोट करता है, एफिशिएंसी को। समझ गए ना। आप देखो नेक्स्ट, अब चूंकि ये एफिशिएंसी को डिनोट करता है, ओके, किसको डिनोट करता है, एफिशिएंसी को, तो आप समझ रहे हो ना कि सी की एफिशिएंसी कितनी है, वन है, और ए बी सी की कितनी है, तीन है। तो अगर सी वन है, ठीक है, और ए बी सी अगर तीनों का सम अगर तीन के बराबर एफिशिएंसी, तो यहाँ से आपको पता चल रहा होगा कि ए प्लस बी का एफिशिएंसी कितना हो जाएगा, बताइए, दो। कितना हो जाएगा, दो। और यहाँ पे लेकिन ए और बी का एफिशिएंसी कितना दिया है, थ्री एक्स और एक्स, तो यहाँ पे इसको पुट कर दो, थ्री एक्स ए की जगह और बी की जगह एक्स, तो तीन एक चार एक्स बराबर दो, और यहाँ से एक्स देखोगे तो कितना आ जाएगा, वन बाई टू। समझ गए ना। तो आपको एफिशिएंसी किसकी आ गई, एक्स, एक्स मतलब किसका, बी का, बी का एक्स ही है ना, तो बी का एफिशिएंसी कितना हो जाएगा, आप यहाँ से देख सकते हो वन बाय टू। आपको बोला है कि बी अकेले कितने दिनों में काम करेगा, तो अगर यहाँ आप देखो तो आप जानते हो कि टाइम बराबर क्या होता है, वर्क अपॉन एफिशिएंसी, ठीक है। तो बी के टाइम के बारे में जिक्र कर रहे हैं तो एफिशिएंसी भी बी का लेना पड़ेगा, ओके। अब देखो डब्ल्यू कितना दिया हुआ है बताइए, वर्क कितना हम लोग यहाँ पे निकाले थे, वर्क मेरा था अड़तालीस, क्योंकि यहाँ जब एलसीएम लेते हैं तो वो हमारा वर्क ही होता है, ओके। एफिशिएंसी अगर देखोगे तो हमको जिसका बोला है उसी का एफिशिएंसी मतलब एफिशिएंसी हाफ लेना पड़ेगा, और जब इसको सॉल्व करेंगे कितने दिन के बराबर हो जाएगा, 96 डेज। समझ गए। तो मतलब ये हुआ कि अकेला अगर बी काम करे तो बी उस इन सारे काम को कितने दिनों में कर देगा कंप्लीट, छियानवे दिन में। समझ में आ गया ना अच्छे से। चलिए अब चलते हैं हम दूसरे क्वेश्चन की तरफ। ये देखिए, ऐसा क्वेश्चन हम पहले भी आपको पीछे तीन वीडियो जो पढ़ाए हुए हैं, आपको तीन क्लास लिए हैं, उसमें भी आपको ऐसा क्वेश्चन देखने को मिला होगा। तो इसको हम देखते हैं, लेकिन पहले पढ़ लेते हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है आपको, आपको बोला है कि the ratio of efficiency of A B C चार पाँच तीन, मतलब एफिशिएंसी दिया हुआ है, ए का चार, बी का पाँच और सी का तीन। तो कह रहा है working together they can complete that work in पच्चीस डे, और अगर तीनों मिलकर काम करते कितने दिनों में कंप्लीट करते हैं, पच्चीस दिनों में। तब बोल रहा है कि A and C work together will complete thirty five percent of that work in, तो पूछ रहा है कि अगर ए और सी दोनों मिलकर काम करें तो जितना काम है उसका पैंतीस परसेंट वो कितने दिनों में खत्म करेगा, ठीक है। तो आप देखिए एक चीज़ तो जानते हैं ना हम कि वर्क बराबर क्या होता है, एफिशिएंसी इनटू टाइम, सही है ना। अब देखिए हमको टोटल वर्क चाहिए, तो आपको ये बात तो बोला है ना, working together they can complete twenty five days, तो ट्वेंटी फाइव यहाँ लिख दो, ठीक है। और वर्किंग टुगेदर बोला है मतलब कि तीनों मिलके काम किया, तो तीनों की एफिशिएंसी भी तो जोड़ना पड़ेगा ना, तो पाँच चार नौ तीन बारह, तो कुल मिला के इतना हमारा क्या हो गया, वर्क हो गया। अब देखो किसका बोला है टाइम निकालने, जब ए और सी काम करते हैं तो टाइम बराबर क्या होता है, वर्क अपॉन एफिशिएंसी, ठीक है। टाइम किसका निकालना है आपको, ए प्लस सी का, तो एफिशिएंसी भी हमको क्या करना पड़ेगा, ए प्लस सी का लेना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन बोला है इसका कितना परसेंट काम किया है ये, पैंतीस परसेंट, तो हमको पैंतीस परसेंट ही लेना पड़ेगा। तो आप बताओ वर्क मेरा था कितना, बारह इंटू पच्चीस था, यहाँ देखो, ठीक है, इंटू पैंतीस बटे सौ बटा एफिशिएंसी ए और सी का मिलाएंगे तो कितना हो जाएगा, चार यहाँ से हो गया और तीन यहाँ से हो गया, चार तीन सात, सात से काटेंगे तो सात पचे पैंतीस, पच्चीस चौक चार तिया, तो पाँच तिया पंद्रह डेज। आपको समझ में आ गया ना कि अगर जितना काम है उसका पैंतीस परसेंट अगर ए और सी को मिलकर काम करना होता तो वो कितने दिनों में कंप्लीट करेगा, पंद्रह दिनों में। समझ में आ गया, ठीक है। अब देखिए, अब जो हम नया जो क्वेश्चन ले रहे हैं ना वो अल्टरनेट डेज का। अल्टरनेट डेज पे क्या होता है, कोई आया दूसरा गया, मतलब इस तरह से कोई कॉम्बिनेशन आपको दिया रहेगा। अब तीनों मिलकर एक बार काम नहीं करेगा या आपको सेपरेटली नहीं बताएगा, बोलेगा कि आज ए बी सी में से ए आया, कल हो सकता है बी और सी काम करे, अगले दिन फिर ए करे। तो इस तरह के क्वेश्चंस अगर रहेंगे तो उसको हम किस तरह से अटेम्प्ट लेंगे। तो देखते हैं पहले आसान सा क्वेश्चन एक, देन आफ्टर उसके बाद हम आपको कुछ बढ़िया वाला क्वेश्चन कराएंगे। पहले ये देखिए, ठीक है, वहां भी आसान ही क्वेश्चन आता है, इस बात का आप ध्यान रखना। ठीक, देखो बता रहे हैं, जैसे कह रहा है कि A and B can complete a piece of work in twelve and eighteen days, तो ए बारह दिनों में कंप्लीट कर देता है और बी अठारह दिनों में। तो अगर यहाँ मैं लिख दूँ बारह ए का और बी का मैं लिख दूँ अठारह, तो आप बताओ इसका कैसे करेंगे। तो यहाँ एलसीएम लेंगे थर्टी सिक्स, तो यहाँ से मुझे एफिशिएंसी आ जाएगा किसका, ये हो गया ए का और बी का एफिशिएंसी कितना हो जाएगा दो। ठीक है, ये हमारा एफिशिएंसी हो गया और ये मेरा वर्क हो गया। क्लियर। आप देखिए क्या बोला, तो कह रहा है A begins to do the work and they work alternatively one at a time for one day. तो कह रहा है कि ए काम का शुरुआत करता है, स्टार्ट किससे हो रहा है, ए से, लेकिन फिर बोला कि do the work, they work alternatively one at a time, मतलब अल्टरनेट डेज पे वो काम कर रहा है। आज अगर ए आया है तो अगले दिन कौन आएगा, बी, फिर अगले दिन कौन आएगा, ए, फिर अगले दिन कौन आएगा, बी, इसी तरह से ये काम चलता रहेगा। ठीक है, तो मतलब क्या हो गया कि फर्स्ट डे आपको ए आया तो सेकेंड डे कौन आएगा, बी, थर्ड डे कौन आएगा, ए, और फोर्थ डे आ गया आपको बी। तो ऐसे क्वेश्चन को हम कैसे अटेम्प्ट लेंगे वो देखना। और लास्ट में क्या बोला है कि the whole work, the whole work will be completed in, कह रहा है कि पूरा काम कितने दिनों में खत्म हो जाएगा। तो ऐसे चीज़ों में क्या होता है ना कि हमें कंसिक्वेंसली देखते हैं कि आखिर क्या चीज़ रिपीट कर रहा है। आपको एक ऐसा चीज़ दिखेगा जो जिसके बाद वो चीज़ें बार बार रिपीट हो रही हैं। जैसे यहाँ देखो, ए के बाद बी यहाँ रिपीट नहीं हो रहा है, लेकिन बताइए A B A B repeat हो रहा है कि नहीं आएगा। फिर ए के बाद कौन आएगा, बी आएगा, फिर ए के बाद कौन आएगा, बी आएगा। इस तरह से रिपीट होकर काम हो रहा है। ठीक है, तो आप जो रिपीट हो रहा है उस एक सेक्शन पे ध्यान दोगे और उससे आप क्या करोगे, क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करोगे। जैसे देखो बता रहे हैं, ए का कितना है एफिशिएंसी बताओ, ए का एफिशिएंसी आपको तीन दिया हुआ है और बी का एफिशिएंसी कितना दिया हुआ है, दो। ठीक है, अगर यहाँ मैं देखूं पहले दिन ये काम किया, दूसरे दिन ये काम किया, तो टोटल दो दिन। ठीक है, टू डेज में काम कितना हुआ, पहले दिन ये तीन और अगले दिन दो, ये पांच काम हुआ। अब आपको एक और चीज ध्यान देना है, ठीक है, फाइव यूनिट का काम हुआ है आपको।
ठीक है। अब देखिए आपको है टोटल काम कितना करना है, 36। कितना करना है, 36। आप क्या करोगे, जितना काम आपको दोनों मिला के होता है वो 5 आया। आप बताओ 5 का कोई मल्टीपल है जो जस्ट 36 के नीचे हो, तो आप बोलोगे 35 है ना, 35। तो आप वो ढूंढना है, वो मल्टीपल ढूंढना है जो जस्ट टोटल काम, जो भी काम आपके वो बोले कंप्लीट करने के लिए उसके जस्ट नीचे हो। तो 5 का मल्टीपल हमको पता चल गया कि 36 हो, 35 होता है जो 36 से नीचे है। लेकिन ये भी तो क्लियर है ना कि 5 से अगर 35 में मुझे जाना है, कहाँ जाना है, 35 में, ठीक है। तो हमको कितना से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 7 से, तब जाके ये 35 होगा। तो इसी तरह से हमको डेज में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। 2 दिन में 5 काम, तो 35 काम कितने दिनों में, इसको 7 से, इधर अगर 7 से किए, इधर 7 से करना पड़ेगा 14। तो इसका कंफर्म हो गया कि 14 डेज में हम 35 काम करेंगे, ठीक है। अब एक चीज़ बताओ, हम ये जो काम का जो रिपीटेशन ले रहे थे उसमें ए और बी काम करता था, और रिपीटेशन के जस्ट बाद देखो ए आके काम का, कौन आके काम करता था, ए। अब हमको एक चीज़ बताओ कि अगर ये 14 दिन का बात है, 14 दिन कहीं यहीं खत्म हुआ होगा कि बी काम करके गया होगा और ए आने वाला होगा। तो अब जो 35 के बाद मेरा, मेरे पास एक काम बचा हुआ, वो एक काम कौन करेगा, वो करेगा ए। कौन करेगा, ए। अब रही बात कि ए का एफिशिएंसी कितना है, ए का एफिशिएंसी आप बोलोगे कि एफिशिएंसी कितना है, 3 है, मतलब ये पूरे दिन में 3 काम करता है। आप इस बात समझो, पूरे दिन में कितना करता है, 3 काम करता है। लेकिन एक चीज़ और तो इसमें जरूरी है ना, हमको काम कितना करवाना है, एक काम करवाना है। तो ऐसा नहीं है ना कि वो आके पूरे दिन भर रहेगा, नहीं, वो आएगा अपना काम करेगा एंड then after वो मूव ऑन हो जाएगा, समझ गए। तो देखिए 3 काम करेगा, सॉरी 3 काम वो पूरे दिन में करता है, हमको एक काम करवाना है, तो 3 काम पूरे वन डे में, तो एक काम कितने दिनों में, 1/3 डे में, सही है ना। और इतना दिन में ये काम करेगा 1/3 भाग में, और फिर वो घर चला जाएगा। तो एक्चुअल में यहाँ कितना दिन काम किया था, 14 दिन, और यहाँ कितना काम किया, 1/3। तो आप आपको अगर टोटल डे पूछे, टोटल डेज पूछे तो 14 यहाँ हो गया, 14 में 35 और 1/3 में बचा हुआ एक काम और हो जाएगा। तो ये हमारा इतना दिन में ये पूरा काम कंप्लीट हो जाएगा। होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा जो चीज़ हम आपको बता रहे हैं। तो मैं फिर से एक बार समझा दूं, ऐसे क्वेश्चंस में क्या होते हैं कि आपको अल्टरनेट डेज पे काम होता है। अल्टरनेट डेज पे जिसका भी कॉम्बिनेशन बने, कोई ज़रूरी नहीं है आज ए आया तो कल हो सकता है ए और बी दोनों मिलकर काम करें, अगले दिन फिर ए काम करे, फिर अगले दिन ए प्लस बी काम करे। तो जितना पार्ट रिपीट होता है हम उस पार्ट को कंसिडर करके हम उतने दिन का देखते हैं और उसके रिलेटेड, उससे रिलेटेड हम आगे बढ़ते हैं। वो भी रिलेटेड बढ़ने का क्या था कि यहाँ जैसे हम दो पार्ट ये रिपीट हो रहा था तो दो दिन में हम देखें 5 काम होता था, हम 36 के जस्ट नीचे देखें 5 का मल्टीपल कौन होता है, तो हमको पता चला कि 35 जो है 5 का मल्टीपल है जो 36 के जस्ट पास में है, ठीक है। तो फाइव इंटू सेवन कर लिया मैंने, 35 आ गया। उसी तरह से उधर भी दिन में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो 14 डे आ गया। तो बचा हुआ एक काम था, तो हम ये जान रहे थे कि रिपीटेशन के जस्ट बाद ए आता है काम करने, अगर ए आता है काम करने तो वो तीन काम करता है पूरे दिन में, तो एक काम पूरे एक बटे तीन दिन में करेगा तो काम कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि चौदह तक, चौदह दिन तक पैंतीस काम हुआ है तो बचा हुआ एक काम एक बटे तीन दिन में होगा, तो टोटल कितने दिन लगेंगे पूरे काम करने में, तो आप समझ गए ना, चौदह पूर्णांक एक बटा तीन दिन लगेंगे, ठीक है। तो इसी तरह का क्वेश्चन एक और हम ले रहे हैं, थोड़ा सा कैलकुलेशन उसमें वास्ट होगा, थोड़ा सा अटपटा सा होगा, लेकिन चीज़ें यही है, कंसेप्ट यही है, थोड़ा बस मुश्किल आएगा, ठीक है। तो देखते हैं, क्योंकि मैंने आपको बोला है कि हम इसमें हर तरह के क्वेश्चन लेंगे, ठीक है। कैलकुलेशन भी हो सकता है थोड़ा डिफिकल्ट आए, और अगर हो सकता है, लेकिन अगर कंसेप्ट और बेसिक्स क्लियर हैं तो हम कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं। तो देखते हैं, देखिए क्या दिया हुआ है आपको। देखिए क्या बोल रहा है, A can do a piece of work in thirty, B in fifty, C in forty. तो पहले हम क्या करते हैं, एरो कर लेते हैं। अब बताइए, ए कितने दिनों में बोल रहा है आपको तीस, बी पचास, सी चालीस, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब इस तीनों का बताइए एलसीएम क्या होगा, तो पाँच छः सौ कितना हो जाएगा, छः सौ। देखो तीन से करेंगे तो बीस, तीस से, पाँच से करेंगे तो बारह, चार से करेंगे तो पंद्रह, कोई दिक्कत नहीं ना। अब देखो ये हमारा क्या दे दिया एफिशिएंसी, मतलब ए एक दिन में बीस काम करता है, बी एक दिन में बारह और सी एक दिन में पंद्रह, लेकिन टोटल काम कितना है, टोटल वर्क मेरे पास छः सौ। ये समझ में आ गया। अब आगे क्या बोल रहा है, if A assisted by B on one day, मतलब पहले दिन असिस्ट किया जाएगा, ए और बी काम करेगा। यहाँ देखो क्या बोल रहा है, ए को एक दिन में काम करने में बी का सहयोग मिलता है, मतलब पहला दिन जब आता है काम करने तो ए को बी का सहयोग मिलता है, मतलब ए और बी मिलकर काम कर रहे हैं, और अगले दिन सी का सहयोग करता है। यही क्रम आगे चलता रहता है और अगले दिन ए प्लस सी काम करता है, समझ गए। इसी तरह से फिर यही यही क्रम क्या हो रहा है, आगे चलता जा रहा है, फिर आएगा ए प्लस बी, फिर आएगा ए प्लस सी, समझ रहे हो। तो मतलब प्रॉपरली ये रिपीट हो रहा है। देखो A plus B A plus C, A plus B A plus C, तो हमको इन्हीं दो दिन में देखना है। ये मेरा फर्स्ट डे था और ये मेरा सेकेंड डे था, कोई दिक्कत नहीं ना। अब हमको ये देखना है कि पहले दिन जब ए और बी मिलकर काम कर रहा है तो कितना काम किया होगा, आप बताओ। देखो ए और बी मिलकर काम कर रहा है तो ए बीस काम किया होगा और बी बारह, तो बीस बारह कितना हो जाएगा बताओ, बत्तीस। और दूसरे दिन कौन काम किया, ए और सी, तो ए और सी बीस और पंद्रह पैंतीस, सही है ना, ठीक है। अब हमको ये बताओ कि इन दो दिनों में, इन दो दिनों में टोटल कितने काम हुए, पाँच दो सात तीन तीन छः, टोटल कितना हो गए सड़सठ, समझ गए। अब हमको क्या करना, अभी आप जस्ट बोले थे ना आपको हम कि सड़सठ जो आता है हमारा ये वर्क ना, इसका ही मल्टीपल मुझे ढूंढना पड़ेगा जो 600 से जस्ट नीचे हो। आप जान रहे हो 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा बताओ, 670।
दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो छः सौ सत्तर इसमें करेंगे। लेकिन अगर बताओ नौ से करेंगे तो नौ छः के चौवन, नौ सते तिरसठ, फिर भी छः सौ से ऊपर चला जाएगा। मतलब कुल मिला के आप देखोगे तो इसको अगर हम आठ से मल्टीप्लाई कर दें, कितना से? आठ से, तो ये हमको कुछ नज़दीक में आ जाएगा। देखते हैं, आठ से छप्पन के छः, बाकी पाँच, आठ छक अड़तालीस, पाँच तिरपन, सही है ना? ठीक है, तो 536 काम हो गया आपको। इधर आठ से किया तो इधर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आठ से, तो आठ दूना सोलह, मतलब सोलह दिन में 536 काम कंप्लीट हो गया। क्लियर? आप अच्छे से ध्यान देना, 536 काम सोलह दिन में, मतलब यहाँ तक, यहाँ तक में 536 काम मान लो कंप्लीट हुआ होगा। आगे आने वाला बंदा कौन है? पहली बार पहला दिन कौन करता है कंप्लीटेशन के बाद, रिपीटेशन के बाद, ए प्लस बी। तो अब एक चीज़ बताओ मुझे, 536 तो आपको हो गया कितने दिनों में? सोलह दिनों में, समझ गए? तो नेक्स्ट ए प्लस बी काम करेगा तो वो कितना काम करेगा? बत्तीस। आप देखो छः दो आठ तीन तीन छः पाँच सौ अड़सठ, मतलब एक और दिन जोड़ोगे जिस दिन ए प्लस बी काम करेगा तो वो आपका कितना हो गया? पाँच सौ अड़सठ। अब ये तो काम करके चला गया, फिर नेक्स्ट डे कौन आएगा जो बचा हुआ काम है? तो अड़सठ के बाद कितना बच गया? आप देखोगे 600 में टोटल काम 600 करना है, तो अड़सठ के बाद हमारा काम बच गया बत्तीस, ठीक है। अब ये बत्तीस काम ए और सी को करना है, ओके। अब हमको एक चीज़ बताइए कि ए और सी का ये दोनों मिल के एक दिन में कितना काम करते हैं? यहाँ अगर देखोगे तो ये मिल के काम करते हैं पैंतीस, ठीक है। तो ये एक दिन में पैंतीस करते हैं, आप समझना, पैंतीस काम ए प्लस सी, क्योंकि उसके बाद आने वाला तो यही है, इसी को काम कंप्लीट करना पड़ेगा। तो पैंतीस काम ये एक दिन में करते हैं, तो बत्तीस काम कितने दिनों में करेंगे? ये करेंगे बत्तीस बटा पैंतीस दिनों में। सही लिखे हैं ना हम? और ए प्लस बी को चूंकि हम इंक्लूड कर चुके थे इसलिए अब ए प्लस सी से ही काम करवाना पड़ेगा। तो पैंतीस काम एक दिन में, तो बत्तीस काम बत्तीस बटे पैंतीस दिन में, ठीक है। तो अब हमको एक चीज़ बताइए, सोलह दिन तो यहीं तक आ गया था, एक दिन और जुटा था तो सत्रह दिन, सत्रह दिन के बाद ये हमारा पाँच सौ अड़सठ पूरा था। उसके बाद बचा हुआ काम ए प्लस सी कितने दिनों में किया? बत्तीस बटे पैंतीस दिनों में। अगर इतने दिनों में किया तो टोटल कितना दिन लगा है? सत्रह प्लस बत्तीस बटा पैंतीस। तो अगर हम आंसर देखेंगे तो आंसर में कितना हो जाएगा? सत्रह पूर्णांक बत्तीस बटा पैंतीस डेज। ओवरऑल हमको सत्रह पूर्णांक बत्तीस बटा पैंतीस दिन लगेंगे इस पूरे काम को करने में, ठीक है। ये भी आप टाइप समझ लिए ना कितना मतलब अच्छा है, ठीक है। और इस टाइप के बाद भी हम और भी टाइप्स लाएंगे। हमारे जो अगला क्लास होगा ना उसमें कुछ डिफरेंट टाइप से क्वेश्चन भी लेंगे। और दूसरा क्या है, कल जो हम आ, क्लास लेने वाले हैं आपका, उसमें क्या करेंगे कि हम किसी के काम के आधार पर, मान लीजिए कोई तीन चार आदमी मिलकर काम कर रहा था, ठीक है, वो जिस भी तरह से काम किया, आगे पीछे जो भी हो, कोई चार दिन कोई तीन दिन, तो अब मान लीजिए अगर उसका जो मालिक है उसको आके पैसा पे करता है तो वो पैसे भी तो उसमें बटेंगे ना। जो ज़्यादा काम किया होगा उसको ज़्यादा रुपए मिलेंगे, जो कम काम किया होगा उसको कम रुपए मिलेंगे। तो इस आधार पे भी जो है ना क्वेश्चन दो भागों में बंटता है, ठीक है। और वो दोनों भाग बहुत ही आसान तरीके से हम आपको कल बताएंगे प्रॉपरली कि ऐसा अगर रहेगा तो ऐसा कर देना और ऐसा रहा तो ऐसा, मतलब कोई रटने वाला चीज़ नहीं बोल रहा है, समझ के हम वो देखेंगे बेसिक से कि आखिर क्यों हम ऐसा करते हैं, वो भी आपको हम समझा देंगे। तो वो हमारा लास्ट टाइप होगा जिसमें हम इस तरह क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। और कुछ क्वेश्चन मैंने भी कलेक्ट किया है जो प्रीवियस ईयर्स में आया हुआ है, वो क्वेश्चन भी हम आपको बताएंगे कि कितना आसान क्वेश्चन आता है। आप अगर मेंस तक का देखोगे तो आपको हम बता देंगे कि इससे ज़्यादा ऊपर जाने वाला कुछ भी लेवल नहीं है आपके क्वेश्चंस का। आप बेफिक्र हो कि जितना मैंने बताया है अगर उसको भी आप रिवाइज करते हैं तो आपको कुछ और पढ़ने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। तीसरा क्या है, तीसरा बात जो हम कहना चाह रहे हैं कि पाइप एंड सिस्टर्न करके जो चैप्टर है हमारा, ठीक है, वो भी आपको डिपेंड करता है इसी time and work पे ही, ठीक है। बट ठीक है, कल हम उसको कंप्लीट करेंगे time and work को, और पाइप एंड सिस्टर्न को हम कोशिश करेंगे कि उसको एक से दो क्लास में आपको हम कंप्लीट करा दें। तो इस तरह से है ना, क्योंकि आपको एक एग्जाम में पैंतीस क्वेश्चन रहते हैं, तो उसमें एक पाइप एंड सिस्टर्न का भी आ जाता है और एक time and work का भी आ जाता है। तो कुल मिलाकर अर्थमेटिक का देखें तो दो क्वेश्चन इंक्लूडेड रहते हैं, ठीक है। तो वो दो क्वेश्चन भी हम इसमें देखेंगे कि कैसे करके हम उसको सॉल्व करेंगे, समझ गए ना। तो हम एक बार इसको फिर से बता देते हैं कि ये इतना इतना काम दिया हुआ था, एक एक दिन में करते हैं तो एफिशिएंसी निकाल लिए। फिर जो बोला कि पहले दिन ए प्लस बी, दूसरे दिन ए प्लस सी, फिर इसी तरह से चलता है। तो हम देखें दो दिन में सड़सठ काम, तो इसका आठ गुना देखिए पाँच सौ छत्तीस, आठ गुना के सोलह, तो हम देखिए कि सोलह दिन में इतना काम होता है, तो अब अगला दिन कौन आएगा, अगला दिन आपको आएगा ए प्लस बी, तो ए प्लस बी बत्तीस काम करके चला गया, फिर भी आपको बत्तीस काम बच गया, तब अगले दिन ए प्लस सी आएगा और वो काम आपको कंप्लीट कर देगा। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, क्वेश्चंस को बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं। तो हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में और अच्छे कंसेप्ट के साथ, और प्लस बिल्कुल उसको देखना मत भूलिएगा क्योंकि उसमें हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस लेंगे, किस तरह के क्वेश्चन आते हैं, बहुत ही आसान आते हैं, और आपको हम दिखाएंगे अगर इतना आप पढ़ते हैं तो आपका पूरा आराम से क्वेश्चंस बन जाएंगे, ठीक है। और आपको अगर हमारा वीडियो सही लगता है, आपको क्लास आपको पसंद आ रहा है, तो आप जरूर अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको नेक्स्ट जो हम वीडियो डालेंगे, जो भी क्लास आपको हम पढ़ाएंगे, वो आपको उसका अपडेट मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।